10 मई को होने वाले कर्नाटक विधानसभा चुनावों से पहले पूर्व पीएम एच डी देवगौड़ा के परिवार में फूट पड़ गई है। देवगौड़ा के दोनों बेटों, कर्नाटक के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी और एच डी रेवन्ना के बीच हासन सीट को लेकर मनमुटाव पैदा हो गया है। दरअसल कुमारस्वामी 1.5 साल पहले ही इस सीट को लेकर घोषणा कर चुके थे कि बीजेपी को हराने के लिए Janata Dal Secular सबसे काबिल और ग्राउंड के नेता को टिकट देगा, लेकिन उनके बड़े भाई रेवन्ना की पत्नी भवानी रेवन्ना इस सीट से चुनाव लड़ना चाह रही हैं, जिसकी वजह से परिवार में ऐसा गृहयुद्ध मच गया है कि कुमारस्वामी ने कहा है कि इस कलह की वजह पार्टी के कुछ शकुनी हैं जो सामने शुभचिंतक बनते हैं लेकिन अंदर खाने परिवार को तोड़ना चाह रहे हैं। जेडीएस नेता एच डी कुमारस्वामी ने कहा कि कुछ शकुनी उनके भाई रेवन्ना को पट्टी पढ़ाकर सीट हथियाना चाहते हैं। दुर्भाग्यवश उनके पिता और पार्टी संरक्षक एच डी देवगौड़ा भी इस मामले में अपने बड़े बेटे रेवन्ना को नहीं समझा पा रहे हैं। कुमारस्वामी की भाभी भवानी रेवन्ना हासन जिला पंचायत की पूर्व सदस्य हैं। उनके दोनों बेटों में एक प्रज्वल रेवन्ना हासन से सांसद है, जबकि दूसरा बेटा सूरज रेवन्ना एमएलसी है। हालांकि अब परिवार ने अंतिम फैसला एच डी देवगौड़ा पर छोड़ दिया है। वैसे इन चुनावों से पहले कहा जा रहा है कि जेडीएस किंग मेकर की भूमिका में रहने वाला है। ऐसा दावा देश के तमाम ओपिनियन पोल कर रहे हैं। टाइम्स नाउ वीएमआर के एग्जिट पोल में जहां कांग्रेस को 80 से 93 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, तो जेडीएस को 31 से उनचालीस सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं। वहीं पॉपुलर पोल्स के सर्वे में कांग्रेस को 82 से 87 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, बीजेपी को 82 से 87 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं और जेडीएस को 42 से 45 सीटें मिलने का अनुमान है। कुमारस्वामी पिछले 4 साल से इन चुनावों को लेकर कड़ी मेहनत कर रहे हैं। हालांकि 63 साल के कुमारस्वामी का एक वो भी दौर था जब वो 2018 में सीएम बनने के बाद अपनी दूसरी शादी को लेकर चर्चा में आए थे। जेडीएस नेता एच डी कुमारस्वामी और उनकी पत्नी radhika Kumaraswamy दोनों की ही ये दूसरी शादी है। दोनों के बीच 27 साल का फैसला है। इस शादी से उनकी एक बेटी भी है। radhika Kumaraswamy कन्नड़ फिल्मों की मशहूर एक्ट्रेस और प्रोड्यूसर हैं। राधिका ने 2002 में कन्नड़ फिल्म नीला मेघा शमा से अपना डेब्यू किया था। उस वक्त उनकी उम्र महज 14 साल थी। साल 1986 में जब एच डी कुमारस्वामी ने पहली शादी Anitha Kumaraswamy से की थी, ठीक उसी साल एक्ट्रेस राधिका का जन्म हुआ था। राधिका ने पहली शादी 2000 में 14 साल की उम्र में रतन कुमार नाम के शख्स से की थी। हालांकि 2002 में रतन कुमार का हार्ट अटैक से निधन हो गया। 2005 में जब राधिका की उम्र केवल 19 साल की थी, उस वक्त उनकी मुलाकात एच डी कुमारस्वामी से हुई। 2010 में राधिका ने खुलासा किया कि 2006 में दोनों ने शादी कर ली थी। कुमारस्वामी के 2018 में सीएम बनने पर राधिका की खूब चर्चा हुई थी। radhika Kumaraswamy को गूगल पर सर्च किया गया, जिससे वो गूगल ट्रेंडिंग में टॉप पर रहीं। वहीं कुमारस्वामी की पहली पत्नी से उनका एक बेटा है, Nikhi Gowda, जो इस बार विधानसभा चुनावों में अपना भाग्य आजमाने वाला है। निखिल पेशे से एक्टर है और राजनीति में उतर रहे हैं।
इस बार वो अपनी मां अनीता की सीट रामनगर से चुनाव में उतरने जा रहे हैं। इससे पहले तक कुमारस्वामी की पहली पत्नी Anitha Kumaraswamy इस सीट से चुनाव लड़ती आ रही हैं। हालांकि कुमारस्वामी इस बार अपने भाई भाभी की वजह से मुश्किल में आ गए हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या कार्यकर्ताओं से किए वादे पर वो अपने परिवार के खिलाफ खड़े रह पाएंगे? अपना जवाब कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा।